Hey guys welcome back to YouTube channel I am Om Prakash Saini और आज हम जो अनाउंस करने जा रहे हैं वो हमारा व्हाट्सअप नंबर है, जिसके माध्यम से हम आप तक विभिन्न प्रकार के आपकी आवश्यकता के अनुसार नोट्स उपलब्ध करवाएंगे। आपको अपना सब्जेक्ट और क्लास लिखकर हमें व्हाट्सअप करना है। आपको तुरंत आपके सब्जेक्ट के और आपकी क्लास के पूरे नोट्स जो भी अवेलेबल होंगे वो सेंड कर दिए जाएंगे। हमारे जो व्हाट्सअप नंबर रहेंगे वो हैं छियासी छियानवे साठ पिचासी इकतालीस। आप इस नंबर पर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। आप इस पर कॉल ना करें, कॉल रिसीव नहीं कर पाएंगे क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स होते हैं वो कंटिन्यूसली इस पर कॉल करते हैं। Thank you so much.
परिचय। अरुण, तुम्हें पिछले वर्ष विज्ञान में कितने प्राप्तांक मिले थे? सर, बहत्तर प्राप्तांक मिले थे। और गणित में? चौरासी, सर। विज्ञान में बहत्तर और गणित में चौरासी। ठीक है। श्रद्धा, अब तुम मुझे बताओ, तुम्हें गणित और विज्ञान में कितने प्राप्तांक मिले थे?
सर, मुझे विज्ञान में छियासी और गणित में पिचासी प्राप्तांक मिले थे।
ठीक है, विज्ञान में छियासी और गणित में पिचासी। हम्म। प्रतीक, अब तुम मुझे बताओ। सर, विज्ञान में सड़सठ और गणित में बहत्तर। ठीक है। क्या तुम देख सकते हो कि मैंने तुम्हारे प्राप्तांकों को इस कोष्ठक में लिखा है? ये क्या दर्शाता है? कोई भी एक बताओ। हम्म, ठीक है, मैं ही बता देता हूं। ये आव्यूह के रूप को दर्शाता है। आज हम जानेंगे कि आव्यूह और उसकी संक्रियाएं क्या होती हैं। तो आओ शुरू करते हैं। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। आव्यूह को परिभाषित करना, आव्यूह की कोटि की व्याख्या करना, विभिन्न प्रकार के आव्यूहों को लिखना, शून्य आव्यूह को परिभाषित करना, आव्यूह की समानता को समझना, आव्यूह के योग को समझना। आव्यूह की परिभाषा।
एक आव्यूह स्तंभों तथा पंक्तियों में आंकड़ों को व्यवस्थित करने का एक तरीका है। एक आव्यूह को कोष्ठकों के भीतर लिखा जाता है। एक आव्यूह के प्रत्येक पद को एक प्रविष्टि कहा जाता है। इस आव्यूह की तरफ़ देखिए। इसमें दो पंक्तियाँ तथा तीन स्तंभ हैं। निम्न आव्यूह की प्रविष्टियाँ हैं। दो घटा पाँच, दस घटा चार, उन्नीस और चार। आव्यूह की कोटि। एक आव्यूह की कोटि एक दिए आव्यूह की पंक्तियों और स्तंभों की संख्या को दर्शाती है। संकेत से एक आव्यूह की कोटि पंक्तियों की संख्याओं गुणा स्तंभों की संख्याओं के द्वारा दी जाती है। यहाँ आप चिन्हांकित पंक्तियों तथा स्तंभों सहित उसी आव्यूह के दो चित्रों को देख सकते हैं। इस आव्यूह की कोटि दो गुणा तीन है, अर्थात दो पंक्तियाँ गुणा तीन स्तंभ। आव्यूह संकेतन। आव्यूह में एक प्रविष्टि की पहचान करने के लिए स्तंभ के बाद हम केवल संबंधित प्रविष्टि की पंक्ति का एक पदांक लिखते हैं। आव्यूह ए में द्वितीय पंक्ति तथा तृतीय स्तंभ की एक प्रविष्टि को निरूपित करने के लिए हम ए दो तीन लिखते हैं। ए दो तीन पंक्ति संख्या दो तथा स्तंभ संख्या तीन इंगित करता है। स्तंभ और पंक्ति आव्यूह। स्तंभ आव्यूह यानी कॉलम मैट्रिक्स। आव्यूह जिसमें केवल एक स्तंभ होता है, स्तंभ आव्यूह कहलाता है। स्तंभ आव्यूह का उदाहरण। ए बराबर स्तंभानुसार 21, 17, 9। इस आव्यूह में तीन पंक्तियाँ हैं, किंतु केवल एक स्तंभ है, अतः यह एक स्तंभ आव्यूह है। इसकी कोटि तीन गुणा एक है। पंक्ति आव्यूह यानी रो मैट्रिक्स। एक आव्यूह को पंक्ति आव्यूह कहा जाता है यदि उसमें केवल एक पंक्ति हो। उदाहरणार्थ पंक्ति अनुसार तीन पाँच एक एक पंक्ति आव्यूह है क्योंकि इसमें केवल एक पंक्ति है।
वर्ग आव्यूह तथा विकर्ण आव्यूह। वर्ग आव्यूह। एक m गुणा n आव्यूह ए को वर्ग आव्यूह कहा जाता है। यदि m बराबर n हो, यानी पंक्तियों की संख्या बराबर स्तंभों की संख्या हो। उदाहरणार्थ, तीन गुणा तीन कोटि वाला ए एक वर्ग आव्यूह है। विकर्ण आव्यूह। एक विकर्ण आव्यूह में विकर्ण के ऊपर तथा नीचे के सभी अवयव शून्य होते हैं। उदाहरणार्थ, बी एक विकर्ण आव्यूह है। अदिश तथा तत्समक आव्यूह। अदिश आव्यूह एक विकर्ण आव्यूह जिसमें विकर्ण के सभी अवयव समान होते हैं, अदिश आव्यूह कहलाता है। इस आव्यूह को देखें, यह एक समान विकर्ण अवयवों वाला विकर्ण आव्यूह है, अर्थात सात। अतएव यह एक अदिश आव्यूह है। तत्समक आव्यूह एक वर्ग आव्यूह जिसके विकर्ण के सभी प्रमुख अवयव एक होते हैं तथा शेष अन्य सभी अवयव शून्य होते हैं, तत्समक आव्यूह कहलाता है। तत्समक आव्यूह को इकाई आव्यूह अथवा प्रारंभिक आव्यूह भी कहा जाता है। तत्समक आव्यूह को शब्द I N गुणा एन से निरूपित किया जाता है, जहां एन गुणा एन आव्यूह की कोटि को दर्शाता है। शून्य आव्यूह। एक शून्य आव्यूह अथवा रिक्त आव्यूह वो है जिसमें सभी अवयव शून्य होते हैं। यहाँ पर एक तीन गुणा तीन शून्य आव्यूह है। शून्य आव्यूह के तीन और उदाहरण इस प्रकार हैं। शून्य आव्यूह को शून्य से निरूपित किया जाता है।
आव्यूह की समानता। दो आव्यूह एक समान होते हैं यदि उनकी कोटि समान हो तथा संगत अवयव समान हो। दूसरे शब्दों में कहते हैं कि ए एन गुणा एम बराबर ए आई जे तथा बी पी गुणा क्यू बराबर बी आई जे। तब ए बराबर बी है। यदि और केवल यदि एन बराबर पी, एम बराबर क्यू तथा परिसर में सभी आई और जे के लिए ए आई जे बराबर बी आई जे हों। आव्यूह पी तथा क्यू समान हैं। यहाँ दो अवयव हैं, यद्यपि जिनके अवयव समान हैं, जो कि बराबर नहीं हैं। समान आव्यूह के उदाहरण। दिया गया है कि निम्नलिखित आव्यूह समान हैं। X, y तथा z का मान ज्ञात कीजिए। दो आव्यूहों के लिए उनका परिमाण तथा आकार समान होना चाहिए तथा उन्हीं स्थानों पर वही मान होने चाहिए। यह हम कह सकते हैं ए एक एक बी एक एक के बराबर होना चाहिए। ए एक दो बी एक दो के बराबर होना चाहिए तथा इसी प्रकार आगे भी। अतएव संगत अवयवों को बराबर करके हम निम्न चरों को हल कर सकते हैं। X जमा तीन बराबर छः, x बराबर तीन, y बराबर घटा एक, z घटा तीन बराबर चार, z बराबर सात। आव्यूह का योगफल। आव्यूह का योगफल सभी संगत प्रविष्टियों के योग द्वारा दो आव्यूहों को जोड़ने की संक्रिया है। दो आव्यूहों को जोड़ा जा सकता है यदि उनकी कोटियाँ समान हो, अर्थात उनके स्तंभों तथा पंक्तियों की संख्या समान हो। आइए इन आव्यूहों को जोड़ते हैं। हमें प्रविष्टियों के युग्मों को जोड़ना होता है तथा फिर अंतिम उत्तर के लिए सरलीकृत करना होता है। पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति शून्य एक दो, दूसरी पंक्ति नौ आठ सात जमा पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति छह पाँच चार, दूसरी पंक्ति तीन चार पाँच। अतः इसी तरह इसे आगे हल करने पर हमें पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति छह छह छह, दूसरी पंक्ति बारह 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 प्राप्त होता है।
क्या आप जानते हैं? यदि a तथा b समान कोटि के नहीं हो, तब a जमा b परिभाषित नहीं है। उदाहरण के लिए यदि a बराबर है, पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति दो तीन, दूसरी पंक्ति एक शून्य, b बराबर है। पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति एक दो तीन, दूसरी पंक्ति एक शून्य एक, तब a जमा b परिभाषित नहीं है। आव्यूह का योगफल समान कोटि वाले आव्यूहों के समुच्चय में बाइनरी यानी द्विआधारी संक्रिया का एक उदाहरण है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक आव्यूह फलनों या संख्याओं की एक क्रमित आयताकार सारणी है। एक आव्यूह जिसमें m पंक्तियाँ तथा n स्तंभ होते हैं, m गुणा n कोटि का आव्यूह कहलाता है। A I J m गुणा एक एक स्तंभ आव्यूह है। ए आई जे एक गुणा n एक पंक्ति आव्यूह है। एक m गुणा n आव्यूह एक वर्ग आव्यूह है। यदि m बराबर n हो, a बराबर ए आई जे m गुणा m एक विकर्ण आव्यूह है। यदि ए आई जे शून्य हो, अगर i बराबर ना हो j के। A बराबर ए आई जे n गुणा n एक अदिश आव्यूह है। यदि ए आई जी बराबर शून्य हो, अगर i बराबर ना हो j के, ए आई जे बराबर के हो, के एक अचल राशि है। अगर i बराबर j हो, a बराबर ए आई जे n गुणा n एक तत्समक आव्यूह है। यदि ए आई जे बराबर एक हो, अगर i बराबर j, ए आई जे बराबर शून्य हो, अगर i बराबर ना हो j के। एक शून्य आव्यूह के सभी अवयव शून्य होते हैं। A बराबर ए आई जे बराबर बी आई जे बराबर बी है यदि ए तथा बी समान कोटि के हों और आई तथा जे के सभी संभव मानों के लिए ए आई जे बराबर बी आई जे हो।
परिचय। सर, हम आव्यूह के सिद्धांत को कहाँ लागू करते हैं? बेटा, हम आव्यूह का उपयोग रेखीय समीकरण की प्रणाली की संहत तथा सरल विधि को प्राप्त करने के लिए करते हैं। विभिन्न कंप्यूटर अनुप्रयोगों के लिए क्या हम आव्यूह का उपयोग कर सकते हैं? आव्यूह के संकेतन और संक्रियाओं का उपयोग पर्सनल कंप्यूटर के लिए इलेक्ट्रॉनिक स्प्रेडशीट प्रोग्राम में किया जाता है, जिसका बारी बारी से व्यापार तथा विज्ञान के विभिन्न क्षेत्रों में प्रयोग किया जाता है, जैसे बजट, बिक्री प्रक्षेपण, लागत अनुमान, प्रयोग के परिणामों के विश्लेषण आदि में।
सर, क्या आव्यूहों का गुणा किया जा सकता है?
हाँ, हम आव्यूह का गुणा कर सकते हैं, इसकी विधि अलग है। क्या तुम सीखना चाहते हो? हाँ, हाँ सर। ठीक है, आज मैं तुम्हें आव्यूहों के गुणन के बारे में सिखाऊँगा। उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। एक अदिश से एक आव्यूह में गुणा करना, एक आव्यूह के योगफल के गुणधर्म को समझना, एक अदिश गुणन के गुणधर्म को जानना, आव्यूहों के गुणन की विधि को जानना, एक आव्यूह के गुणन के गुणधर्मों को समझना। एक अदिश से एक आव्यूह का गुणन। आव्यूह के गुणन के दो प्रकार होते हैं, अदिश गुणन तथा आव्यूह गुणन। अदिश गुणन आसान है, हम बस एक नियत संख्या लेते हैं जिसे एक अदिश कहा जाता है तथा उसका गुणन आव्यूह की प्रत्येक प्रविष्टि से करते हैं। दिए गए आव्यूह ए के लिए दो ए ज्ञात कीजिए। दो ए ज्ञात करने के लिए प्रथम अदिश गुणन करने के लिए हम सिर्फ़ एक दो का गुणा आव्यूह में प्रत्येक प्रविष्टि से करते हैं। अतः उत्तर निम्न है। आव्यूह का ऋण आव्यूह। आव्यूह के ऋण आव्यूह को घटा ए से निरूपित किया जाता है। हम निरूपित करते हैं घटा ए बराबर घटा एक ए। आव्यूह के योगफल के गुणधर्म।
वास्तविक संख्याओं के लिए योगफल के आधारभूत गुणधर्म आव्यूह के लिए भी सत्य है। मान लीजिए कि ए, बी तथा सी m गुणा n आव्यूह हों, तब एक ए जमा बी बराबर बी जमा ए, जो कि क्रम विनिमय का गुणधर्म है। दो, साहचर्य गुणधर्म है ए जमा बी जमा सी बराबर ए जमा बी जमा सी। तीन, योग का तत्समक। एक एम गुणा एन आव्यूह ओ इस तरह है कि ए जमा ओ बराबर ए। चार, योग का प्रतिलोम। किसी m गुणा n आव्यूह ए के लिए एक m गुणा n आव्यूह बी घटा ए कहा जाता है, इस तरह है कि ए जमा बी बराबर ओ। अदिश गुणन का गुणधर्म। साधारण बीजगणित के सभी नियम आव्यूहों के योगफल या व्यवकलन अथवा उनके अदिशों के गुणन पर आधारित हैं। प्रथम गुणधर्म है यदि ए तथा बी समान कोटि की दो आव्यूह हों तथा यदि के एक अदिश हो, तब के ए जमा बी बराबर के ए जमा के बी। एक अन्य गुणधर्म है यदि के एक तथा के दो तो अदिश हैं, एवं यदि ए एक आव्यूह है, तब के एक जमा के दो ए बराबर के एक ए जमा के दो ए तथा के एक के दो ए बराबर के दो के एक ए। आव्यूहों का गुणनफल। हम दो आव्यूहों का गुणा कर सकते हैं यदि और केवल यदि प्रथम आव्यूह के स्तंभों की संख्या द्वितीय आव्यूह की पंक्तियों की संख्या के बराबर हो। अन्यथा दो आव्यूहों का गुणन अपरिभाषित होता है। आव्यूह के गुणन की कोटि है। प्रथम आव्यूह की पंक्ति गुणा द्वितीय आव्यूह का स्तंभ। आव्यूह के गुणन की विधि। चलिए अब दो आव्यूहों के गुणन की विधि सीखते हैं। आइए एक सामान्य दो गुणा तीन आव्यूह से एक तीन गुणा दो आव्यूह का गुणन करते हैं।
उत्तर एक, दो गुणा दो आव्यूह होगा। हम क्रमशः अवयवों को जोड़ते और गुणा करते हैं। हम प्रथम आव्यूह की पहली पंक्ति लेते हैं, द्वितीय आव्यूह के प्रथम स्तंभ में एक एक अवयव में बारी बारी से नीचे की ओर गुणा करते हैं। हम परिणामी गुणन को जोड़ते हैं। हमारा उत्तर आव्यूह में स्थिति ए ग्यारह बाएँ शीर्ष में रखा जाता है। हम प्रथम आव्यूह की पहली पंक्ति तथा द्वितीय आव्यूह के दूसरे स्तंभ के लिए यही प्रक्रिया करते हैं। परिणाम को ए बारह स्थिति में रखा जाता है। अब प्रथम आव्यूह की दूसरी पंक्ति के लिए तथा द्वितीय आव्यूह की पहली पंक्ति के लिए करते हैं। परिणाम को ए इक्कीस स्थिति में रखा जाता है। अंत में हम प्रथम आव्यूह की दूसरी पंक्ति तथा द्वितीय आव्यूह के दूसरे स्तंभ के लिए करते हैं। परिणाम को ए बाईस स्थिति में रखा जाता है। अतः हमारी दो आव्यूहों के गुणन का परिणाम इस प्रकार है। उदाहरण, दो आव्यूह दिए गए हैं। निर्णय लीजिए कि किस आव्यूह के गुणन ए बी अथवा बी ए को परिभाषित किया गया है तथा उसका आकलन कीजिए। क्योंकि ए दो गुणा तीन है तथा बी तीन गुणा चार है, उस क्रम में गुणन ए बी परिभाषित है तथा गुणन आव्यूह ए बी का परिणाम होगा दो गुणा चार। गुणन बी ए अपरिभाषित है, क्योंकि पहले गुणनखंड बी में चार स्तंभ हैं, किंतु द्वितीय गुणनखंड ए में केवल दो पंक्तियाँ हैं। गुणन को परिभाषित करने के लिए प्रथम आव्यूह के स्तंभों की संख्या द्वितीय आव्यूह की पंक्ति की संख्या से मेल खानी चाहिए। हल ए में पंक्ति एक तथा बी में स्तंभ एक का डॉट गुणन लेने पर ए बी में एक एक प्रविष्टि मिलती है। ए बी में एक एक प्रविष्टि एक है। ए में पंक्ति एक तथा बी में स्तंभ दो का डॉट गुणन ए बी में एक दो प्रविष्टि देता है। ए में पंक्ति एक तथा बी में स्तंभ तीन का डॉट गुणन ए बी में एक तीन प्रविष्टि देता है। ए में पंक्ति एक तथा बी में स्तंभ चार का डॉट गुणन लेकर गुणन की पहली पंक्ति को पूर्ण किया जा चुका है, जो ए बी में एक चार प्रविष्टि देता है। अब ए बी की द्वितीय पंक्ति के लिए ए में पंक्ति दो तथा बी में स्तंभ एक का डॉट गुणन ए बी में दो एक प्रविष्टि देता है।
तथा ए में पंक्ति दो तथा बी में स्तंभ दो का डॉट गुणन ए बी में दो दो प्रविष्टि देता है। अंत में बी में स्तंभ तीन और चार के साथ ए में पंक्ति दो का डॉट गुणन लेने पर ए बी में क्रमशः दो तीन तथा दो चार प्रविष्टि प्राप्त होती है। अतएव ए बी को हल किया जा सकता है। पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति एक, तीन, घटा दो घटा दो, दूसरी पंक्ति घटा दस, ग्यारह, घटा दस, उन्नीस। आव्यूह के गुणन के दौरान विचार किए जाने वाले कुछ बिंदु। यदि ए बी परिभाषित है, तब बी ए परिभाषित होना चाहिए। आव्यूहों के गुणन की अक्रम विनिमयता, यहाँ तक कि अगर ए बी तथा बी ए दोनों परिभाषित हों तो ये आवश्यक नहीं है कि ए बी बराबर बी ए होगा। आव्यूहों के गुणन के गुणधर्म। आव्यूह का गुणन साहचर्य होता है। उदाहरणार्थ, तीन आव्यूह ए, बी तथा सी दिए गए हैं। अतः निम्नलिखित पहचान सर्वथा सत्य है। ए बी गुणा सी बराबर ए गुणा बी सी। योग में आव्यूह का गुणन वितरण होता है। ए गुणा बी जमा सी बराबर ए गुणा बी जमा ए गुणा सी। गुणक पहचान का अस्तित्व। प्रत्येक वर्ग आव्यूह ए के लिए समान कोटि की एक तत्समक आव्यूह अस्तित्व में इस तरह है कि आई ए बराबर ए आई बराबर ए। उदाहरण, x तथा y ज्ञात कीजिए यदि x जमा y बराबर है। आव्यूह पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति सात शून्य, दूसरी पंक्ति दो पाँच के तथा x घटा y बराबर है आव्यूह पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति तीन शून्य, दूसरी पंक्ति शून्य तीन के। हल, x जमा y तथा x घटा y दिया गया है। इसे एक तथा दो के रूप में चिन्हित कीजिए। अब समीकरण एक तथा दो को जोड़ते हैं। हमें प्राप्त होता है दो एक्स बराबर आव्यूह पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति दस शून्य, दूसरी पंक्ति दो आठ। इसलिए x बराबर है आव्यूह पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति पाँच शून्य, दूसरी पंक्ति एक चार। अब x जमा y में x का मान रखने पर तथा हल करने पर हमें प्राप्त होता है।
आव्यूह y बराबर है पंक्ति अनुसार पहली पंक्ति दो शून्य, दूसरी पंक्ति एक एक के। क्या आप जानते हैं? आव्यूह का उपयोग सामान्यतः लंबे समीकरण को हल करने के लिए बीजगणित में किया जाता है। चरों जैसे कि x तथा y लिए गए हैं तथा संख्याओं के वर्ग या आयताकार ग्रिड बनाने के लिए परिणामी संख्याओं को पंक्ति एवं स्तंभों में व्यवस्थित किया गया है। प्रश्नों को और अधिक सहजता से हल करने के लिए इन संख्याओं की गणना की जाती है। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। घटा a बराबर घटा एक गुणा a। A घटा b बराबर a जमा घटा एक गुणा b। A जमा b बराबर b जमा a। A जमा b जमा c बराबर a जमा b जमा c जहाँ a, b तथा c समान कोटि की हैं। K गुणा a जमा b बराबर k गुणा a जमा k गुणा b, जहाँ a तथा b समान कोटि की हैं, k अचर है। K जमा l गुणा a बराबर k गुणा a जमा l गुणा a, जहाँ k तथा l अचर हैं। हम दो आव्यूहों का गुणा कर सकते हैं यदि और केवल यदि पहले आव्यूह के स्तंभों की संख्या दूसरे आव्यूह की पंक्तियों की संख्या के बराबर हो। ए गुणा बी सी बराबर ए बी गुणा सी। ए गुणा बी जमा सी बराबर ए गुणा बी जमा ए गुणा सी। ए जमा बी गुणा सी बराबर ए गुणा सी जमा बी गुणा सी।